नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हलाना खान स्वागत है आपका दा लीडर हिंदी के बरेली बुलेटिन में ब्रिटिश हुकूमत के रहते सूबे में तीन ब्राहमर स्टेट में एक बरेली भी थी तब यहां के राजा कौन थे आज हम आपको उनके बारे में और उनकी कोठी के बारे में बताएंगे लेकिन इससे पहले एक नजर आज की सुखियों पर जिला अस्पताल में आवारा कुत्तों का आतंक निगम ने चलाया अभियान मंगलवार को अस्पताल प्रशासन की मांग पर नगर निगम की टीम ने अस्पताल पहुँचकर कुटों को पकड़ने का अभियार चलाया जहां से दर्जनों कुटों को पकड़ कर बाहर छोड़ा गया है सैथपुर नहरोड पर बसाई जा रही अवैद कॉलोनिया बीडिये ने डहाई इन कॉलोनियों का नक्षा पास नहीं कराया गया था बीडियो पाद्यक्षिप जोगिंदर सिंख ने बताया कि खाली दोर आने लोग अम्मार इंकलेव नाम से चवालीस सो वर्ग मीटर जमीन पर अवैद कॉलोनी बसा रहे थे यहीं किस्मत अलीस एनिक कॉलोनी के नाम से ब्यालीस सो वर्ग मीटर की जमीन पर निर्माण करा रहे थे अजहरी कॉलोनी अर्टालीस सो वर्ग मीटर जमीन पर निजामुद्दीन बसा रहे थे इस्लामुद्दीन 4500 वर्ग मीटर पर कलीम नगर नाम से कॉलोनी बसा रहे थे किसी भी कॉलोनी का नक्षा पास नहीं था इन सभी को ड़ा दिया गया यहां से कुछ आगे 4000 वर्ग मीटर जमीन पर मोनिश साइट ऑफिस बना कर विदुद पोल लगाने और सड़क का निर्माण करा रहे थे उसे भी धोहस्त करा दिया गया है इंडियन इंडिस्ट्री असोसियेशन आई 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 ए ने सुष मेवं लगू मद्यमुद्यक का उठाया मुद्द आई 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 ने पत्रकारों से बाचीत में कहा कि यूपी में आबादी के लिहाज से MSME की संख्या दूसरे राज्यों से काफी कम है राज्य में 99.9 लाख MSME हैं जोसे करोणों लोगों की रोजी रोटी चलती है चुँकि अगले साल राज्य में विधानसवा चुनाओं हैं इसलिए आई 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 ने MSME के विकास के लिए कुछ बिंदू तयार किये हैं जोने राज्य नितिक दलों से अपने घुष्णा पत्र में शामिल करने की मांग उठाई है ये हमारा MSME जो सेक्टर है उससे संबंदित जो हमारी कुछ परशानिया है वो हमने अपने इस एजेंडा में रखी है और इसको हम 22 तारिक से लेके 29 तारिक तक जितने भी हमारे यहां पर राजणितिक पार्टी मौजूद है उने जो उच अधिकारिया उच घण już इजो हैं चाय विधायक जी हों चाय संसत मौदे हो चाय जिला द्यक्ष्मौदे हो Candir हम अपने इस एजेंडे को लेके जाएंगे और यह अकेले बरिली का ही नहीं है आज हमारी इंडियन इंडिस्ट्री रेस्टेशन की सेंटर बॉर्डी ने ओल ओवर इंडिया इसको ग्यारा बज़े से बारा बज़े के बीच में देने का कारेकम रखा और यह प्रदेश के दे बिजली लाइनों की शिफ्टिंग के लिए पावर कॉपरेशन को सर्वे करने के लिए कहा है स्मार्ट सिटी सी यू और विशेक आनंद ने बताया कि टेंडर प्रक्रिया भी पूरी हो गई है और यहां अब जल काम शुरू किया जाएगा इसके लिए सम्बंदित विवाग को ज़रूरी निर्देश दिये गए हैं विवाग स्थान ये इस तरपर जाकर सर्वे करेगा और इसके बाद निर्मार्णिकार शुरू हो जाएगा एडियम सिटी ने किया कोविड हॉस्पिटल का निर्ख्षंट स्वास्त अधिकारियों के छूटे पसी ने तीन सो बेड कोविड अस्पताल में कोरोना की सेंपल नश्ट करने के मामले में डियम के निर्देश पर एडियम सिटी डॉक्टर राम दुलारे पांडे ने अस्पताल का निर्ख्षंट किया A.D.M. में स्वास्ताधिकारियों के बयान दर्श किये उन्होंने डॉक्टर से सकती से कहा कि आखिर किसके कहने पर कोरोना की तमाम सेंपल नश्ट कर दिये गए सेंपलों की जाच क्यों नहीं कराई गई और जो रिपोर्ट लोगों को दी गई वो किन सेंपल की थी साथ ही जब कोरोना की सेंपल लिए गए उस वक्त तैनाथ CMS डॉक्टर पवन कपाहि फ्लू कॉर्णर इंचार्ज डॉक्टर सीपी सिंग और CMS डॉक्टर सती शिंद्रा के भी बयान दर्श किये बुद्वार को इसकी चांट सिलाधिकारी को उपलग्द कराई गई आई अब बात करते हैं ब्रामन स्टेट और उसके राजा के बारे में बरेली की ब्रामन स्टेट के राजा काली मोहन नाथ मिश्र उर्फ काली चरन मिश्र थे उनका इक बड़े हस्से पर राजी था फूलबाग में साट वीगा से ज्यादा श्रेतरफल में पहली उनकी कोठी का उद्गाटन करने लेटिनेंट गवर्नर सर जेम्स इसकोर्सी में स्टन आये थे ये लाका शाबनी राजा काली चरन कहलाया बाद में इसे किला शाबनी कहा जाने लगा किला क्रॉसिंग के इस पार से शुरू होकर मिनी बाइपास तक फूलबाग था राजस रिकॉर्ड में इसका नाम सौले नगर जबकी नगर निगम में छाबनी राजा काली चरण दर्ज है तुलक इंटर कॉलेज और किलापुल के लिए जमीन राजा साहब के खांदान के लोगों ने दी है राजा काली चरण को MLC भी बनाया गया था उनकी कोठी फूलवाग अब भी मौजूद है यहां दो मरतवापूर रक्षा मंतरी एवं मुखे मंतरी मुलायम सिंग्यादब भी आ चुके हैं